हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. I am specialize in metabolic and lifestyle disease. I am carrying the 18 year experience as a consulting physician. And, uh, जो एक कॉमन सी प्रॉब्लम हम देखते हैं अपनी क्लिनिकल प्रैक्टिस में, पेशेंट, uh, बहुत बारी, uh, एक सिम्टम्स के साथ प्रेजेंट करता है कि भाई हाथ पैर सो जाते हैं, हाथ पैरों में numbness रहती है, हाथ पैरों की जान बिल्कुल निकल जाती है, कई बारी हमें एनर्जी नहीं लगती, हम मूव नहीं कर पाते। और ये tingling, stiffness, numbness, weakness of muscles, आखिर ये क्यों होता है और इसके पीछे क्या बुनियादी कारण है और हम इनको कैसे, आ, खुद से डील कर सकते हैं, खुद से ठीक कर सकते हैं। तो ये एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और हर, आ, चौथे इंसान को एक एज के बाद इस तरह की फीलिंग होती है, इस तरह की प्रॉब्लम वो फेस करता है। बट उसके पीछे कुछ लाइफ स्टाइल रीज़न होते हैं, कुछ क्लिनिकल रीज़न होते हैं। तो आज हम उनको समझेंगे कि आखिर ऐसा क्यों होता है। देखो, सबसे पहली बात प्रॉब्लम है नाउ डेज पॉस्चर का प्रॉब्लम। यदि आप गलत पॉस्चर में लंबे समय तक रहते हैं तो आपको numbness, stiffness, tingling, weakness of the muscles, ये सब, uh, हो सकता है। बट ये काफ़ी टेम्परेरी होता है। जैसे ही आप अपने पॉस्चर को ठीक कर लेते हैं और ब्लड का सर्कुलेशन थोड़ा सा रेगुलेट होता है तो फिर वो आपका, uh, numbness, tingling चली भी जाती है। उसके बाद आता है कि लेक ऑफ एक्सरसाइज। जो लोग बिल्कुल कोई भी व्यायाम नहीं करते, एक टाइम के बाद आप देखते हैं कि उनके हाथ पैरों में स्टिफनेस, कमज़ोरी और एनर्जी का ना, ना लगना, फंक्शनल वीकनेस का महसूस होना, और वो काफ़ी, आ, आ, मतलब लो फील करते हैं। तो ये सब केवल इसीलिए होता है कि आपके बॉडी के अंदर ब्लड का सर्कुलेशन प्रॉपरली नहीं होता है। और जब आपके बॉडी में, आ, ब्लड का सर्कुलेशन अच्छे नहीं से नहीं होगा तो आपके टिश्यू, सेल्स और ऑर्गन्स को proper oxygen and the proper glucose and the minerals नहीं मिलेंगे, जिसका रिजल्ट होता है कि हमें कमज़ोरी आती है, वीकनेस आती है, स्टिफनेस आती है, numbness आती है, TINGLING होता है। तो ये सारी चीज़ें देखी जाती हैं। नेक्स्ट है फाइब्रोमलेजिया। फाइब्रोमलेजिया एक बीमारी है जो आपके मसल्स को, जो आपकी वेन्स को और आपके विल पावर को, इवन द आपके ब्रेन को भी प्रभावित करती है। तो फाइब्रोमलेजिया एक बहुत कॉमन रीज़न है इसके पीछे। और, अ, उसके बाद कुछ डेफिशिएंसीज हैं जो देखी जाती हैं। डेफिशिएंसी में most common deficiency vitamin B twelve. यदि आपका B twelve less than two hundred है तो आप फिर, अ, methyl cobalamin fifteen hundred M C G one injection daily five day लग, लगवा सकते हैं। और यदि आपका, B twelve more than two fifty है तो फिर इसको टैबलेट से भी मैनेज किया जा सकता है। न्यूरोबियन या methyl cobalamin fifteen hundred M C G one tablet daily आप एक से तीन महीने ले सकते हैं, तो इसको आप डील कर सकते हैं। आप नेचुरली इसको लेना चाहते हैं तो आप अमरूद है, आपका सेब है, इसमें ये आपको मिलेगा। आ, दूसरे लेवल पे है कि विटामिन डी की कमी, सीरम कैल्शियम की डेफिशिएंसी, थायरोक्सिन सोडियम की कमी जिसको हम हाइपोथायरॉयडिज्म कहते हैं, लगातार ब्लड प्रेशर का बढ़े रहना, आ, शुगर का बढ़े रहना यानी डायबिटिक न्यूरोपैथी जिसे हम कहते हैं। डायबिटीज़ यदि आपकी कंट्रोल ना हो, ब्लड प्रेशर आपका कंट्रोल ना हो और ये डेफिशिएंसी भी साथ में बनी रहे तो डायबिटिक न्यूरोपैथी या न्यूरोपैथी हम कह सकते हैं वो डेवलप होती है। इसका मतलब ये होता है कि आपकी नर्व्स, मसल्स और वेन्स के अंदर स्टिफनेस स्टार्ट हो जाती है, उसकी मोबिलिटी, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी कम हो जाती है, जिससे कि आपको numbness, tingling, पेन, स्टिफनेस ये सब रिपोर्ट होता है। इसके बाद आता है कि आपको मेटाबॉलिक फैक्टर हो सकते हैं। मेटाबॉलिक फैक्टर में आपको ओबेसिटी हो सकती है और आपको फैटी लीवर हो सकता है और दूसरे कुछ मेटाबॉलिक रीज़न हो सकते हैं, तो उसके कारण भी देखा जाता है कि आपको ये सब प्रॉब्लम महसूस होती है। आ, कुछ स्पेशल कंडीशंस हैं। सबसे ज़्यादा जो आपकी नर्व्स की health को प्रभावित करने वाले फैक्टर हैं वो आपकी स्मोक है, वो आपका अल्कोहल है। तो यदि आप स्मोकिंग करते हैं या आप अल्कोहल लेते हैं तो आप आ, स्मोकिंग और अल्कोहल को स्टॉप करिए या मॉडरेट करिए, या आप बिल्कुल इसको बंद कर पाएँ तो बहुत अच्छी बात है। यदि आपसे नहीं कंट्रोल होता है तो फिर आप रिहैब थेरेपी लें, इसको मतलब डॉक्टर से मिल के बात करें तो वो आप सपोर्ट के लिए कुछ दवाई दे सकते हैं जिससे कि आपका अल्कोहल स्मोकिंग स्टॉप हो जाएगा और एक healthy positive life style opt करें। इसको डील करने का नेचुरल तरीका ये है कि आप अंकुरित जो दालें हैं वो खाएं, सेब खाएं, अमरूद खाएं और चार अखरोट खाएं, चार बादाम खाएं डेली। 300 एम एल मिल्क लें। यदि मिल्क आपको नहीं सूट करता है तो आप कर्ड ले सकते हैं। कर्ड से भी दिक्कत होती है तो आप सोयाबीन पाउडर या सोयाबीन का हलवा खा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें होंगी। आ, दूसरा है कि आप रेगुलर वॉकिंग करें, एक्सरसाइज करें। मस्कुलर एक्सरसाइज से numbness, tingling और आपकी जो ये प्रॉब्लम है ये कम्प्लीटली ठीक हो जाती है, लेकिन आपको रेगुलरली मस्कुलर एक्सरसाइज करनी होगी, स्ट्रेचिंग करनी होगी। आप जिमिंग भी कर सकते हैं, लेकिन आप हल्का लाइट वेट यूज़ करें, लंबे रिपीटिशन यानी मस्कुलर रिपीटिशन आप करें, लंबी एक्सरसाइज करें, इससे आपको बहुत बड़े फ़ायदे होंगे। और फिर भी उसके बाद स्टिफनेस, नमनेम ये सब बना रहता है आपको, तो फिर आप एक बार फिजिशियन को विज़िट करें, आप अपने सिम्टम्स के को डिस्कस करें, उसके बाद आपको एक TREATMENT दिया जा सकता है। Thank you very much and take care yourself.